बलेवुड के दबंग सल्मान खान बलेवुड की हसीना एश्वर्या राय बच्चन के अपेर के बारे में हर कोई जानता है आज हम आपको बताएंगे एक ऐसे ही दिल्चस्प वाके के बारे में जिसका खुलासा खुद सल्मान ने एक इंटर्व्यू में किया था सल्मान ने कहा था कि एश्वर्या के माता-पिता दोनों ही बेहतरीन इंसान है आ ये अलग बात है कि उन्होंने मेरे इतने अफियर के किस्से सुने हुए हैं कि वो नहीं चाहते कि मैं उनकी बेटी की जिन्दगी का हिसाबनू आगे उन्होंने कहा कि मुझे नापसंद करने की सबसे वड़ी वजह है मैं खुद हूँ मैं हर चीज तो रंत चाहता हूँ इसलिए जल्दबाजी में मैंने कुछ ऐसे काम किये जो उन्हें पसंद नहीं आए मैंने उनके साथ बद्तमीजी भी की इसके बावजूद उन्होंने एश्वर्या पर कभी कोई पाबंदी नहीं लगाई जिस तरह मैं कभी अपने माबाप की बेजजती बरदाश्ट नहीं करूंगा उसी तरहे एश्वर्या ने भी अपने पिता की बैज्जती बरदाश्ट नहीं की उनका मुझ पर गुसा होना जायज है कौन पिता अपनी बेटी को ऐसे लड़के के साथ जाने की इजाज़त देगा इसके अलावा सल्मान ने बताया की मैं इसलिए एश्वर्या से प्यार करता हूँ कि मेरी तरहे वो भी अपने परिवार से इतना प्यार करती है वो मेरे लिए अपने परिवार से क्यों लड़ेगी ये उसकी शांदार क्वालिटी है, मैं क्यों चाहूंगा कि वो मेरे लिए अपने माबाप से लड़े आगे उन्होंने कहा कि मैं भारतिय हूं, मेरे पिता मुसलिम है, मेरी एक माँ हिंदू है, दूसरी माँ कैथोलिक है, मेरी बहन का पती भाईयों की पतनी हिंदू है इसलिए हिंदू मुसलिम होना हमारी दिक्कत है ही नहीं, हमारे बीच ऐसी कोई बहस कभी नहीं हुई है मेरे आश्वर्या के बीच की सारी चीज़े मैंने अपनी बेवकूफी से खराब की है इसलिए मैं चाहता हूँ कि एश्वर्या उसका पूरा परिवार फिलहाल किसी भी कंटोवर्सी से दूर रहे मैं भी अपने करियर पर पूरा फोकस कर पाऊं